नमस्कार छात्रों, आज हम हिंदी विषय देखने वाले हैं। हिंदी विषय में हम पढ़ रहे हैं वर्णाक्षर और आज हम देखने वाले हैं ट और ठ। ओके, अभी पहले हम देखते हैं ट। ये जो अक्षर आपको दिख रहा है, ये कौन सा अक्षर है? ट। अभी ट से क्या है देखो तो, क्या दिख रहा है चित्र में? टमाटर। ट से टमाटर। ओके, अभी ट से टमाटर हम देख रहे हैं तो टमाटर में ट कहाँ आया है देखो, पहले स्थान पर मतलब शुरू में, और तीसरे स्थान पर। ओके, तो अभी ये जो है ये है ट। अभी शुरू तो ट से हुआ है तो कहेंगे ट से टमाटर, ट से टमाटर। अभी चलो आगे देखते हैं क्या है। अभी इस चित्र में हमें जो दिख रहा है ये है टब, बाथ टब, है कि नहीं, जिसमें नहाते हैं। अभी ये जो टब शब्द देखो, टब शब्द में ट कहाँ दिख रहा है? शुरू में, है कि नहीं? तो ट से टब, ट से टब। चलो आगे देखते हैं। अभी चित्र में आपको जो दिख रहा है ये है टमटम। क्या है? टमटम, जो घड़ा घोड़ा चलाता है। अभी टमटम में जो शब्द है टमटम, उसमें ट है शुरू में और तीसरे स्थान पे। शुरू में तो आया है तो क्या कहेंगे? ट से टमटम, ट से टमटम। चलो अभी आगे देखते हैं। अभी क्या दिख रहा है आपको? चित्र में हम बटन देख रहे हैं, है कि नहीं? बहुत सारे बटन यहाँ पे हमें दिख रहे हैं। पहले बॉक्स में हम रेड बटन दिख रहा है, दिख रहा है और दूसरे बहुत सारे बटन हैं अलग-अलग कलर के, है कि नहीं? अभी बटन शब्द देखो, उसमें ट कहाँ है? दूसरे स्थान पे है, है ना? आपको यहाँ पे सिर्फ बटन इतना ही बोलना है। अभी यहाँ क्या देखा हमने? बटन। अभी यहाँ पे जो चित्र है उसमें हम झाड़ू की टहनी देख रहे हैं, है ना? आपको यहाँ पे जो चित्र दिख रहा है यहाँ क्या है? टहनी।
ये टहनी का चित्र। ओके, अभी टहनी शब्द देखो, ट कहाँ है? शुरू में। तो ट से टहनी, ट से टहनी। अभी देखो हमने क्या क्या देखा, ट से टमाटर, ट से टब, ट से टमटम, और अब हम देख रहे हैं ट से टहनी। ऐसे बहुत सारे शब्द हैं जो आप ट से बनते हुए ढूंढ सकते हो। ओके, अभी हमें देखना है कि ट कैसे लिखना है। ओके, अभी ट लिखने के लिए आपको क्या करना है, देखो एक छोटी सी स्टैंडिंग लाइन जो ऊपर के लाइन को जुड़ी हुई होगी। ओके, ये स्टैंडिंग लाइन होने के बाद आपको जो इंग्लिश का आप सी निकालते हो कि नहीं, वैसे ही कर्व निकालना है और ऊपर एक स्लीपिंग लाइन देनी है। ये हो गया आपका ट तैयार। फिर से देखो, स्टैंडिंग लाइन और कर्व जो हम सी के लिए निकालते हैं, आधा गोल और ऊपर स्लीपिंग लाइन। ओके, ये हो गया हमारा ट। अभी हम देखेंगे आगे का जो अक्षर है वो ठ। ठ से क्या बनता है देखो, ठ से ठठेरा, ठ से ठठेरा, जहाँ पे बर्तन बनाए जाते हैं। ओके, वो है ठठेरा। अभी ठठेरा में ठ वर्ड है, ठ जो अक्षर है वो है शुरू में और दूसरे स्थान पे है ना, तो ठ से ठठेरा, ठ से ठठेरा। आगे देखो और क्या है, ठप्पा। ठ से ठप्पा। ठ से ठप्पा हमने क्यों कहा? क्योंकि ठप्पा शब्द में ठ है शुरू में, इसलिए ठ से ठप्पा, कि नहीं। अभी आगे देखो, यहाँ क्या दिख रहा है आपको? चोर है कि नहीं है? उसे ही ठग कहा जाता है। अब ये जो ठग शब्द है उसमें ठ आया है शुरू में, इसलिए ठ से ठग, ठ से ठग। ओके, आगे देखो, अब यहाँ पे चित्र में आपको क्या दिख रहा है? गठरी। क्या है ये? गठरी। अभी गठरी शब्द में ठ कहाँ है? दूसरे स्थान पे, तो सिर्फ कहना है गठरी। क्या कहेंगे? गठरी।
अभी यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये जो औरत है, ये क्या हुई है? नींद से जागी है अभी, है ना? और उसे हम क्या कहते हैं? उस कृति को हम कहते हैं उठना, नींद में से उठना। तो अभी ये जो उठना शब्द है, देखो यहाँ पे ठ कहाँ है? दूसरे स्थान पे, है ना? तो हम कहेंगे सिर्फ उठना। क्या कहेंगे? उठना। ये जो कृति है इसे हम उठना ऐसे कहते हैं और उसमें ठ आता है। अभी ठ कैसे लिखना है आपको देखना है। ठ लिखने के लिए ऊपर से छोटी सी स्टैंडिंग लाइन और उसके बाद उससे आपको एक सर्कल ज्वाइन करना है। ये हो गया आपका ठ तैयार। क्या है ये? ठ। फिर से देखो, स्टैंडिंग लाइन और सर्कल, उस पर एक स्लीपिंग लाइन। ये हो गया आपका ठ तैयार। ओके, तो ठ से ठठेरा, ठ से ठग, है ना? ऐसे बहुत सारे शब्द आप ढूंढ सकते हो और आप ज़रूर कोशिश करोगे, ऐसे मुझे आशा है। अभी आपका जो होमवर्क है आज का, राइट ट और ठ इन योर हिंदी नोटबुक। एक पेज पे ट फोर कॉलम और दूसरे पेज पे ठ four column. Okay, thank you, bye.